हाय दोस्तों, हाय गाइज, हमारे YouTube channel HP machinery jaipur में आपका स्वागत है। हमारी कंपनी का नाम है HP machinery jaipur। हमारा एड्रेस है प्लॉट नंबर एक सौ छप्पन, बालाजी विहार पैंतीस, न्यू ट्रांसपोर्ट नगर के पास, टोडी मोड़, सीकर रोड, हरमाड़ा, जयपुर, राजस्थान। दोस्तों ये हमारी फैक्ट्री है, ये कंपनी है। ये देखिए यहाँ पे नए नए मॉडल में रोज़ मशीनें तैयार होती हैं, बहुत सारी अनेक मॉडल में। तो दोस्तों बाहर से कस्टमर आए हुए हैं, ग्राहक आए हुए हैं, इनसे जानते हैं कहाँ से क्या आए हैं और इनको कैसे क्या पता लगा, तो इन्हीं की ज़बान से जानते हैं। नमस्कार जी भाई साहब, कहाँ से आए हैं भाई साहब?
नमस्कार जी, हम डिस्ट्रिक्ट फिरोजाबाद से आए हैं।
डिस्ट्रिक्ट फिरोजाबाद, यूपी के फिरोजाबाद से आए हुए हैं। तो आपको कैसे क्या पता लगा जी वहाँ पे मशीनें मिलती हैं जी?
हमारा छोटा भाई रहता है यहाँ राजस्थान में कोटपुतली में, उसने फ़ोन नंबर दिया था मुझे कि यहाँ एक जयपुर में HP machinery का बहुत अच्छा प्रोडक्ट है और उनकी मशीन गन्ना जूस की बहुत अच्छी मशीन है और आप एक बार आके उनको देख लो।
जी जी। जी जी।
तो मैं वहाँ से आया तो मैंने देखा यहाँ इनका मैन्युफैक्चरिंग का काम बहुत अच्छा है और इनकी जो कैपेसिटी है वो इंजन की वो भी अच्छी है और चला के फिरा के हमने अच्छी तरीके से देखा है तो हमें माल अच्छा लगा है और गाड़ी भी अच्छी लगी है और हमने खुश होकर के इनकी गाड़ी अपने हैंड ओवर की है।
जी जी। जी जी जी। जी जी। जी। जी जी जी। बहुत ही बढ़िया चीज़ लगी, आपने जो देखा था ऑनलाइन देखा था उससे भी कहीं बेहतर चीज़ यहाँ है, तो बहुत ही बढ़िया चीज़ लगी और आपने ये ख़रीदी है आपने तो। और वाजिब आपने एक दो जगह और भी ट्राई की, बहुत ही बढ़िया रेट में, वाजिब रेट में मिली आपको।
हाँ, मैंने आगरा में भी ट्राई की थी, लेकिन आगरा से यहाँ तक मुझे कुछ ज़्यादा बेनिफिट दिखा है, इस वजह से मैं यहाँ जयपुर में आकर के इस मशीन को लेके जा रहा हूँ।
जी जी, आपने आगरा भी ट्राई की, लेकिन उनसे भी बेहतर रेट में और बेहतर चीज़ में मिली आपने। तो आप अपने यूपी वालों को क्या कहना चाहेंगे?
बेहतर चीज़ में मिली। अब जाके मैं भी दिखाऊंगा उनको कि देखो मैं जयपुर से HP machinery से प्रोडक्ट लेके आया हूँ और ये मशीन बहुत अच्छी है और कम रेट में भी मिलती है और मशीन भी अच्छी है, क्वालिटी भी अच्छी है, क्वान्टिटी तो है इसलिए क्वालिटी भी बहुत अच्छी है।
जी। जी जी। जी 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 जी। तो दोस्तों इन्होंने ये मशीन ख़रीदी है, ये आज आए थे और आज इन्होंने ये मशीन ख़रीदी, इनको वाजिब रेट में दी है, वाजिब रेट के साथ में इनको चीज़ बहुत ही बढ़िया अच्छी चीज़ दी है। ये आगरा भी देख के आए थे लेकिन इनको वहाँ पे नहीं पसंद आई, कुछ रेट का इशू था और कुछ चीज़ का इशू था, तो इन्होंने यहाँ आके ये मशीन ख़रीदी है। ये बात करें इसके मॉडल की तो इसके हैंडल स्टार्ट मॉडल है, इसमें वही कमांडर जीप वाला गियर बॉक्स है, कमांडर का इसमें ब्रेक सिस्टम है, ये क्लच सिस्टम है और ये एक्सीलेटर सिस्टम है। दोस्तों ये इसका लिक्विड ब्रेक ऑयल है, तो इसको लगभग दस दिन में एक बार ब्रेक ऑयल को ऐसे डब्बी खोल के इसको चेक करते रहना चाहिए। अगर ब्रेक ऑयल कम हो जाए तो लगभग दस दिन में एक बार इसको और डाल देना चाहिए। अगर कम हो जाए तो ऐसे डब्बी को खोल के और ऐसे ब्रेक ऑयल और डालते रहना चाहिए। तो दोस्तों ये ध्यान रखना है। इसके बाद में बात करें इधर से इंजन की, तो इसमें भारत कंपनी का बहुत ही बढ़िया अच्छी सर्विस, बहुत ही लेटेस्ट, कम डीजल खपत, एवं रनिंग अच्छी, बहुत ही अच्छी सर्विस है डीजल इंजन की। और बात करें इसमें एक स्टेपनी हम एक्स्ट्रा देते हैं। इधर से ये टायर है स्विफ्ट डिज़ायर वाले, आगे से दिखाते हैं इधर दोस्तों ये मारुति वाले टायर हैं, आगे से इसमें लाइटिंग की सिस्टम है।
हेडलाइट है, इंडिकेटर है और हमारी एचपी कंपनी का इसमें क्रेशर लगा हुआ है। ये क्रेशर है हमारी एचपी कंपनी का है। आगे दिखाते हैं दोस्तों, इसमें लाइटिंग की सुविधा के लिए ये इसमें अल्टरनेटर लगा हुआ है। ये बैटरी को करंट भरता है और बैटरी से आगे हेडलाइटिंग वगैरह जलती हैं। तो दोस्तों आप भी घर बैठे अपने घर बैठे ऑनलाइन बुकिंग करा सकते हैं। ऑल इंडिया में ऑनलाइन डिलीवरी की सुविधा उपलब्ध है। आप हमारा ऑनलाइन कॉन्टैक्ट बुकिंग है eight seven eight zero five four five nine double one number है। इस पर संपर्क करके पूरे भारत में होम डिलीवरी ले सकते हैं। घर बैठे डिलीवरी की सुविधा उपलब्ध है। पूरे भारत में, भारत से बाहर नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका तक हमारी डिलीवरी की सुविधा है। तो दोस्तों आप भी घर बैठे ऑनलाइन बुकिंग कराइए एवं पूरे भारत में होम डिलीवरी लीजिए। अगला मॉडल आपको दिखाते हैं दोस्तों, सेल्फ स्टार्ट मॉडल। ये देखिए दोस्तों, ये सेल्फ स्टार्ट मॉडल है। इसमें ये बैटरी लगी हुई है बड़ी और ये देखिए ऑटोलेक कंपनी का बहुत ही बढ़िया सेल्फ है। ये एमरोन कंपनी की इसमें बैटरी है। आगे से इधर से दिखाते हैं। ये देखिए सेल्फ स्टार्ट मॉडल, बहुत ही शानदार, बहुत ही ज़बरदस्त मॉडल। अगला मॉडल भी आपको दिखाते हैं। ये देखिए अगला मॉडल है, तो इसको भी आप घर बैठे ऑनलाइन बुकिंग करा सकते हैं एवं पूरे भारत में होम डिलीवरी ले सकते हैं दोस्तों। Thank you दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों। ये देखिए ये भी अगला model self start model. Self start model में भी हमारे पास बहुत सारी वेराइटी में उपलब्ध है। ये ऑटोलेक कंपनी का इसमें सेल्फ है, बहुत ही बढ़िया वाला, बहुत ही जानदार शानदार। और ये एमरोन कंपनी की बहुत ही अच्छी लेटेस्ट ज़बरदस्त बैटरी है। तो दोस्तों इसमें वीडियो में दिखाते हैं, देखिए क्या इसकी सर्विस करना है और क्या नहीं करना है। दोस्तों ये देखिए होल देख रहे हैं, ये क्रेशर होती है, ये दोनों रोलर है और ये होल होते हैं एक, दो, तीन और चार, इसको बूश बोलते हैं। इसमें रोज़ सुबह सुबह ऑयल देना चाहिए। आगे बात करें इसके ग्रीसिंग की, तो ये एक, दो, तीन और चार, इनमें हर तीसरे दिन इसमें ग्रीस देना चाहिए। लेकिन ये बूशिंग में रोज़ ऑयल देना चाहिए, ऑयल नहीं भूलना चाहिए। इस ऑयल का अगर भूल जाओगे तो एक क्रेशर की बूशिंग है, ये कट जाएँगी। अगली सर्विस है, ये देखिए शाफ्टिंग होती है, ये शाफ्टिंग होती है गेयर के पास से, ये ड्राइवर बैठेगा उधर से। तो इसमें देखिए ये बैरिंग होता है, इस बैरिंग में लगभग पंद्रह इंच से देखो इस होल में पंप के द्वारा ग्रीस भरना चाहिए। इसके बाद में देखो ये हाउसिंग है, हाउसिंग में देखो ये होल दिख रहा है, इसमें लगभग पंद्रह दिन से एक बार ग्रीस भरना चाहिए, क्योंकि वहाँ दो बैरिंग होता है। अगली गेयर ग्रीस सर्विस है, ये देखिए फ्रंट वाला टायर है, इसके पास में ये देखो ये दोनों पिन्ने होती हैं, ये पीछे की तरफ पिन्ने हैं, तो इन पिन्नों में पंद्रह इंच से एक बार इसमें ग्रीस भरना चाहिए। आगे सर्विस है डीजल इंजन की, तो पहली सर्विस अगर नया जनरेटर मशीन खरीद रहे हैं तो लगभग तीन से चार दिन चला के इसमें यहाँ से ऑयल निकाल देना चाहिए और यहाँ से साढ़े तीन लीटर ऑयल कंपनी का ही ऑयल डाले, ब्रांडेड ऑयल डाले, लोकल ऑयल नहीं डाले। अगली सर्विस की बात करें तो अगली सर्विस अगर आठ से दस घंटा चला रहे हैं आप तो लगभग चालीस से पैंतालीस दिन में ऑयल चेंज होता रहना चाहिए। तो ये इसकी ऑयल सर्विस है। तो अगले वीडियो में और भी बहुत सारी चीज़ें आपको बताएंगे। तो दोस्तों वीडियो को शेयर, लाइक एवं सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों।